नमस्कार दोस्तों कैसे हूं आप तब लोग ठीक होंगे खेयरी सी को होंगे और दोस्तों हम बात करने वाले हैं एक वाइफई मीनी एड़ेप्टर की जो कि आप अपने मोबाइल का डेटा शेयर कर सकते हैं अपने डेश्टॉब में अपने लैक्टॉब में तो आज हम इसे के बारे में बात करेंगे कि इसे कैसे इस्टॉल करना है और आप इसे ले सकते हैं और कहां से बाइक कर सकते हैं और कैसे जो ड्राइवर हैं उनको कैसे इस्टॉल कर सकते हैं तो चलिए वीड जो देखी हैं तो हमें कोई प्रॉपर वीडियो नहीं मिली है जो कि यह प्रॉब्लम का बात कि जब उनका जो सीडी ड्राइब खराब होता है तो इस वजए से जो इसके अंदर जो सीडी आती है तो आपको दिखा देता हूं चलिए तो यह वह एड़ेप्टर है यहां पर देहिए यह आपको यहां पर भी पीछे लिखाए डिट जीरो टू-पॉंट-11 एन यह इसका नाम है आप देख पार होंगे तो यह इसका नाम है इसका नाम है और जो मॉंडल है वहाए इसका देखिये इसके साथ में एक जो ड्राइवर हैं आपको इस्टॉल करने हैं तो जो इसके ड्राइवर सपूर्ट करते हैं वो है विन्डो एकसपी विन्डोव सेवन बीडोव window 8 window 10 window और Mac में भी यह काम करेगा और यहां पर इसकी जो speed है वह जो है इसकी 2.4 GHz जो कि इसकी frequency range है और उसके बाद में radio rate and date यहां पर 950 Mbps है ठीक है तो यहां पर हमने आपको इसे बता है और जाजानकर के लिए आप description को चेक कर सकते हैं और यह इसका एड़ेप्टर है तो चलिए हमसे install कर लेते हैं बात करते हैं एक छोटी सी प्राव्लम की जो कि लोगों को आती है यह ड्राइवर की तो दोस्तों काफी सारे लोगों के मैंने comment देखे हैं कि भाई हमारा जो DVD जो ड्राइवर वो खराब है और हमें से install क्या सकते हैं कई सारे दोस्तों के PC में जो उनका जो DVD ड्राइव होता है वो खराब होता है तो इस वज़ए से उसे पर ट्राइवर करके देखा था क्योंकि मेरा भी जो DVD ड्राइवर वो पूरा खराब है तो इस वज़ए से मैंने इंटरनेट से कई सारे ड्राइवर ड्राइवर करके देखे लेकिन यहां पे कोई support नहीं किया लाश्ट मैं मैं अपने दोस्त के पास गया और वहां से मैंने इसे कॉपी किया अपने pen trap में pen trap में डालने के बाद में जब मैंने इसे प्रोवाइड करा दूँगा क्योंकि इंटरनेट पर इस मॉडल का कहीं नहीं है मैंने अपने दोस्त के कंपूटर में जाके इसे अपने pen drive में कॉपी किया है जब मैंने इसे इस्टॉल किया था तो आपका यह जो मॉडल नंबर है यह आप देख सकते हैं यहां पर अगर यह अब इसे इस्टॉल कर लेते हैं और देख लेते हैं कि यह कैसे वर्क करता है तो चलिए सबसे पहले चलते हैं अपने computer की तरफ और यहां पर आप देख सकते हैं कि यहां पर अभी हमें कोई wifi का sign नहीं नजरा रहा है क्योंकि अभी यहां पर हमने इसे नहीं लगाया है तो आपको सबसे पहले जाना है अपने control पेनल में उसके बाद में आपको यहां पर इस तरह के इंटरफेस मिल जाएगा यहां पर इसे लाज आइकन पर क्लिक कीजिए और यहां पर आपको डूनना होगा device manager तो यहां पर device manager में जाएंगे आप तो अब आपको यहां पर अपना जो adapter है तो यहां पर अपना Wifi adapter लगाईये तो यहां पर जो इसका जो driver है तो यहां पर सोगा आप यहां पर देख सकते हैं 802 यहां पर आपको हो रहा है कि यहां पर यह कुछ error नहीं किया है इसके जो driver है उनको इसलिए यहां पर यह दिखा रहा है तो चलिए सबसे पहले हम यहां पर अपना जो driver है यहां पर इस्ट्रॉल करेंगे तो यह हमारे पास HP का solar gb का pen drive है इसमें हमने कॉपी कर रखे हैं अगर आपको इस तरह की का पेंट्राइब चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्सिंट में लिंक मिल जाएगा तो वहां से आप बाइब कर सकते हैं यह करीब आपको 400 से पुर्ण हमने यहां पर लगा लिया अपना डारै और यहां पर हमेंसे इसे उपन करेंगे से उपन ओपन करने की बाध यहां पर आप देख सकते हैं एक फिर अपका मैस पर इस फोल्टर घौण चरह लो सकते स्थ i अपने setup को और open करने के बाद में हम चलिए man screen पर आ जाते हैं और यहां पर जो आपका जो driver है वो install होना शुरू हो जाएगा तो अब यहां पर आपको थोड़ा wait करना है चलिए यहां पर इसे install होने देते हैं और अब कुछ काम की बात कर लेते हैं तो काम की बात यह है दोस्तों कि अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए साथ में बेल आइकन दबा करके अल नोटिफिकेशन और जरूर कर लिजिए हैं अगर आप एमाजोन से वाइक करते हैं तो आपको यह करीव दोसों से डाइसों तक पड़ जाएगा अगर आप ऑफ-लाइन पहले आप देख लीजिए अगर ऑफ-लाइन मिलता तो ठीक है मुझे बहुत मुस्किल से मिला था लेकिन मैंने ऑफ-लाइन बढ़िए देखते हैं लिंक आपको । में मल जाए चो हमारे यह तक पूरा इंस्टोल हो रहे हैं और आपको भी कंटने तक रुकना है इसको पूरा इंस्टॉल होने दीजिए और इंस्टॉल होने के बाद में जो हमारा जो डिवाइस मैनेजर है वहां पर आपको सोग हो जाएगा आपको दिखा देता हूं कि अभी यहां पर कुछ ऐसा एरर आ रहा है अगर आपके डाइवर पूरा इंस्टॉल हो जाएंगे तो यहां पर मुझे करीब 5 मिनट लग गए थे आप यहां पर देख सकते हैं कि डिवाइस मैनेजर में जो हमारा जो डाइवर था यहां से निकल चुका है आप देख सकते हैं और अगर यहां पर निकल जाए तो अभी इसका मतलब यह नहीं है कि आपके डाइवर कंप्लीट हो घृआ अभी आपको दिखाता ह Seoki कि अभी यहां पर कुछ डाइवर बाकी हैं जो कि अभी वार of तो बीच में आपको तो अपना रोखना नहीं है यहां से आपको दिखा देता हूं तो इसको मैं बंद करता हूं यहां पर देख सकते हैं आप अभी भी हमारे जो ट्राइवर हैं वह यहां पर इस्टॉल हो रहे हैं दोस्तों इस adapter के साथ में आपको जो CD मिलती है उस CD को आपको अपने computer में लगा करके ड्राइवर इस्टॉल करने होते हैं अगर आपके computer में DVD जो ड्राइव होता है वो खराब है तो आप उसे copy करके उस CD में से आप अपने pen drive में डाल सकते हैं या फिर आपको नीचे description में लिंक मिल जाएगा तो वहां से भी आप उसे download कर सकते हैं तो अगर नहीं मिलता है आपको link तो आप मुझे message कीजिए तो मैं आपको वो ड्राइवर send कर दूँगा ठीक है तो यहां पर अब यहां पर हमारा थोड़ा बहुत काम होने वाला है आप यहां पर देख सकते हैं कि यहां यहां पर आपको सूख हो जाएगा यहां से हमारा जो लेंड का जो ऐकों था यहां पर यहां पर वाई-फाई में बतल चुका है आप पि देख सकते हैं नीचे आपर ने तो यह देखिए यहां पर अभी थोड़े हमारे डाइवर बाकी हैं तो चलिए हम इसे पूरा complete होने देते हैं और यहां पर यह कंप्लीट होने के बाद ही हमारा जो बाइफाइडप्टर है तब बर्क करेगा क्योंकि अभी कुछ न कुछ एरर हो जाएगा आप ऐसा ना करेंगे बीच में रोग दें तो यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर यहां पर देख सकते हैं और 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 यहां पर देख सकते हैं यह जो Wi-Fi Sign है वो भी यहां पर आ चुका है तो यहां पर अभी हमें No Signal दिखा रहा है क्योंकि यहां पर हमने अभी इसको Connect नहीं किया है तो सबसे पहले हम अपना Mobile लेंगे तो यह मेरे पास Samsung का Mobile है आपको अपना Hot Spot खूलना है जो भी आपका Mobile है और उससे पहले अपना तो यहां पर सबसे पहले आपको Wi-Fi भी जो आपका Wi-Fi का Password है वह भी आपको जान देना है तो यहां पर हमारा जो Password है आप देख सकते हैं तो इस पासपर को हम यहां पर डालेंगे क्योंकि यहां पर हमें Password की जरूरत पड़ेगी तो चलिए यहां यहां पर हम क्यों लेफ्ट क्लिक करेंगे उसके बाद में आपको जो Wi-Fi यहां पर सिकनल है वह यहां पर दिखाए का कौन सा Connect है अभी तो यहां पर आप देख सकते हैं इसको हम फिर से left क्लिक करेंगे और यहां पर हम इसे connect करेंगे इसके बाद में यहां पर wifi password पूछेगा तो यहां पर आप अपना wifi का password डाल दीजिए तो यहां पर हम अपना password डाल देते हैं और यहां पर connect करेंगे यहां पर आप देख सकते हैं कि यह connect हो रहा है जो red color का जो sign था वो चला गया है और यहां पर white यह पूरा white हो जाएगा तो आपके signal connect याशनक्त यानि आपके मावायल से connect हो जाएगा आपके पास wifi है या फिर अप अपने मौवायल से connect करना चाहते हैं तो अपने मौवायल से भी कर सकते हैं या फिर आपके घर में याशन वाइफाई सेट अप है तो वहां से भी आप उसे चला सकते हैं तो चलिए यहां पर हम अपना ब्राजर उपन करते हैं और कुछ ब्राजर करके देखते हैं और आपको दिखाते हैं कि यह कैसा चलेगा या नहीं चलेगा तो सबसे पहले हम यहां पर अपना ब्राजर खोलेंगे और चलिए यहां पर हम कुछ भी सर्च कर लेते हैं तो क्या सर्च करना चाहिए चलिए हम यहां पर अपनी वेबसाइट ओपन करेंगे यहां पर आपको कुछ अगर आप computer यूज करते हैं तो कुछ और जानकारी मिल सकती हैं तो अगर आपको यहां पर कुछ पोस्ट आती हैं तो फॉलो कर लिजिए और उसे सब्सक्राइब कर लिजिए तो यहां पर हमारा जो net चालू है मवल का और यहां पर हमारा जो browser भी चालू हो रहा है तो यहां पर मैं घर के अंदर हूं और यह कमरा जो है मेरा तोड़ा कुछ ज्यादा ही अंदर है तो यहां पर तोड़ी net की जो speed की तोड़ा प्रॉलम है आप नीचे देख सकते हैं कि इसकी speed काफी कमा रही है तो आप यहां पर देख सकते हैं कि हमारा जो internet है वह चालू हो चुका है हमारे PC में और यहां पर आप देख सकते हैं हमारे कॉपी कर लें अगर ड्राइवर को install करने की कुछ प्रॉलम आ रही है तो आपको एक बात बता दूँ कि अगर आपकी विंडो एक्टिवेट नहीं है तो भी आपको यह प्रॉब्लम आ सकती है कि आपके ड्राइवर है जो है वह इस्टॉल नहीं होंगे तो उसके लिए आप आपको माई कंप्यूटर में जाना है और प्रॉपर्टीज में जाना है वहां से आप चेक कर पाएंगे कि आपके जो विंडो है वह एक्टिवेट है या नहीं तो यहां पर आप देख पाएंगे कि जो हमारी विंडो है वो यहां पर activate है अगर आपकी विंडो एक्टिवेट नहीं है तो आपको आई के बटन में वीडियो मिल जाएगा तो आप उसकी जानकर ही ले सकते हैं तो इस तरीके से आप देख सकते हैं यहां पर यह लोग आना चाहिए अगर आपके में नहीं आ रहा है तो साइद आपके पीसी में ड्राइवर इंस्टॉल ना हो ठीक है तो इस बात का ध्यान रखिए अगर आपको इसके बारे में और भी इन्फरमेशन लेनी है तो यहां पर भी आपको एक आर्टिकल मिल हैं तो आसा करता हूं आपको यह वीडियो पसंद आया होगा पसंद आया हो तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए आपका जो भी कोई सवाल है तो आप हमें नीचे पूछ सकते हैं जैहिन पंदिमातरम